हेलो फ्रेंट्स वेलकम तो मैं चैनल स्माइल विट कू कस्टनर फ्रेंट्स आज मैं आप लोगों के साथ होम मेट फेस टॉनर सेयर करने जा रही हूँ जो 100% नेचुरल है और मॉन्सुन के सीजन के लिए बिल्कुल पर्फेक्ट फेस टॉनर होगी इससे आपके फेस के रैसे पिंपल्स दूर होंगे आपके फेस की ओपन पोर्स को ये फिल करेगा और आपकी फेस इससे टॉन होगी आएए मैं बताती हूँ इसे कैसे तयार करना है इसके लिए एक कॉल हम फ्लेम पे रखेंगे और उसमें एक कप वाटर आट करेंगे इसे हम तुल्सी के पत्ते से तयार करेंगे और जैसा कि हम सभी जानते हैं तुल्सी के पत्तों में एंटी फंगल एंटी बैक्टेरियल प्रोपर्टीज होते हैं जो हमारे स्कीन के लिए बहुत हेलफूल होते हैं अब इस वाटर में हम कुछ तुलसी के पत्ते एड़ कर लेंगे, बिल्कुल फ्रेस होनी चाहिए और ध्यान रहे, इसके लिए हम स्टिल की बर्तन ही यूज करेंगे, जिससे इसमें जो भी प्रोपर्टीज हैं वो बने रहें, इस तरह से इसे एड़ करने के बाद, इसे हम अ जब तक पानी की कॉंटिटी हाप न रह जाए, इस तरह से इसे बॉल करते हुए, हम इसे बिल्कुल हाप कॉंटिटी में कर लेंगे, फ्रेंज इसे हम आज से टरस्टीन के लिए फ्रेस में स्टोर करके रख सकते हैं, तो ध्यान रहे, आपको जितनी कॉंटिटी में ये चा करें इससे हम टेटी हो जाने के बाद स्प्रे नोजल बॉटल में या फिर नॉर्मल सी बॉटल में रखकर फ्रेज में स्टोर करके रख सकते हैं और रोजाना इसे फेस वास करने के बाद अपने फेस में आप अपलाई कर सकते हैं इसके कोई साइड इफेट्स नहीं है तो आप चाहें तो इसे दीन में दो बार भी यूज कर सकते हैं इस तरह से जब पानी बॉयल होने के बाद बिल्कुल हाप क्वांटिटी में आ जाए तो हम फ्लेम आफ कर लेंगे और इसे धंधा होने के लिए रख देंगे जब ये अच्छे से कूल हो जाए तो इसे हम स्ट्रेंड करके एक बॉल पे ले लेंगे इस तरह से आप देख सकते हैं जब ये बिल्कुल कूल हो जाए तो इसे स्ट्रेंड करके हम बॉल पे ट्रांसफर कर लेंगे अब इस तुलसी इंफ्यूज़ वाटर में हम रोज़ वाटर एड़ करेंगे बिल्कुल हाप कॉंटिटी में हमें रोज़ वाटर एड़ करनी है अगर आपके पास 2 टेबल स्पून तुलसी इंफ्यूजड वाटर है तो उस पे 1 टेबल स्पून प्रोज वाटर एड़ करेंगे इस तरह से आप देख सकते हैं हमारा फेस टोनर बन के तयार है इसे हम फ्रेज में स्टोर करके रख लेंगे और हर तिन फेस वास करने के बाद इसे हम कॉटन बॉल की हेल्प से या फिर अगर आपके पास स्प्रे नोजल बोटल हो तो उसकी हेल्प से अच्छे से अपने फेस एंड नेक पे अपलाई करेंगे आप चाहें तो इसे अपने हाथों में भी अपलाई कर सकते हैं इससे आपकी स्कीन बिल्कुल टोन रहेगी आप इसे जरूर ट्राइ करें और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल और प्रेज पेल आइकन औ और अगर आपको मेरी beauty tips पसंद आई हो तो please like करना ना भूले, thank you.